आज हम बात करेंगे माँ रेवा अर्थात नर्मदा की। कहते हैं, जब गंगा नहीं थी, तब भी रेवा अर्थात नर्मदा थी। इसके किनारे पर नागर सभ्यता का विकास नहीं हुआ, बल्कि दोनों किनारों पर दंडकारण्य के घने जंगलों की भरमार थी। इसी कारण अनेक वर्षों तक माँ नर्मदा आर्यावर्त की सीमा रेखा बनी रही तथा उन दिनों माँ के तट पर उत्तर पथ समाप्त होकर दक्षिण पथ शुरू होता था। माँ नर्मदा के तटवर्ती वनों में मार्कंडेय, कपिल, भृगु, जमदग्नि आदि अनेक ऋषियों के आश्रम रहे। यहाँ की यज्ञ वेदियों का धुआँ आकाश में मंडराता। ऋषियों का मत था कि तपस्या तो नर्मदा तट पर ही। इन्हीं ऋषियों में से किसी ने इनका नाम रखा रेवा। रेवा का अर्थ होता है कूदना। एक अन्य ऋषि ने नाम रखा नर्मदा, अर्थात आनंद देने वाली। पुराण के अनुसार गंगा स्नान तथा नर्मदा दर्शन से पुण्य ही मिलता है। माँ अमरकंटक से निकलकर पश्चिम में बहती है। इसके प्रवाह का आधार चट्टानी भूमि है, जबकि तट पर वनवासी लोग रहते हैं। माँ एक है, परंतु इसके रूप अनेक है। वर्षा में तो उफान पर, तो गर्मियों में मानो माँ की सांस भरी चल रही है। कपिल धारा, दूध धारा, दावड़ी कुंड, सहस्त्र धारा आदि कई माँ के रास्ते में प्रभात है। ओमकारेश्वर प्रमुख तीर्थों में तो महेश्वर ही प्राचीन महिष्मती है। माँ अंत में भरूच भृगु कच्छ समुद्र में समाहित होती है। अमरकंटक में तो मामूली सी शुरुआत से माँ निकलती है तो कई स्थानों पर कई किलोमीटर चौड़ी यह माँ नर्मदा हमें दिख, दिखती है, दर्शन देती है। आजकल माँ के स्थान पर कई जगह बाँध बन गए, जिससे अकालग्रस्त, भूखे प्यासे लोगों को पानी, चारे के लिए तड़पते मवेशियों के लिए बंजर खेतों में भी माँ नर्मदा खुशहाली देती है। क्यों कि माँ नर्मदा माँ जो ठहरी, इसीलिए कहते हैं अमृतस्य।
नर्मदा बहुत पवित्र है। माँ नर्मदा के दर्शन से ही सारे दुख पीड़ा दूर होते हैं और हमारा सौभाग्य है कि हम माँ नर्मदा के तट पर रहते हैं। माँ नर्मदा के स्नान से, खाली स्नान से ही लोग पवित्र हो जाते हैं।